मिडिल ईस्ट में जंग का एक और मोर्चा खुलता नजर आ रहा है। सीरिया में अपने दूतावास पर एयर स्ट्राइक के जवाब में ईरान ने इजराइल पर पलटवार किया है। भारतीय समय के मुताबिक शनिवार देर रात तीन बजे ईरानी सेना ने इजराइल पर तीन सौ ड्रोन और मिसाइलों से हमला कर दिया। ईरानी हमले से इजराइल में भगदड़ मच गई है, जिसमें बारह लोगों के घायल होने की भी खबर है। घायलों में एक सात साल की बच्ची की हालत गंभीर बताई जा रही है। अमेरिकी अधिकारियों के हवाले से सी एन एन लिखता है कि भूमध्य सागर में तैनात अमेरिकी युद्धपोतों ने ईरान के छह दर्जन से ज्यादा ड्रोन्स और तीन बैलिस्टिक मिसाइलों को इंटरसेप्ट कर दिया। इसमें यू एन नेवी की फाइटर जेट्स ने अहम भूमिका निभाई। इजरायली सेना के प्रवक्ता डैनियल हगारी का कहना है कि हमने ईरान के निन्यानवे फीसद ड्रोन और मिसाइलों को रोक दिया। ईरानी ड्रोन्स ने नेवातिम एयरफोर्स बेस को टारगेट किया है, लेकिन अपने मकसद में कामयाब नहीं हुए। हालांकि एयरबेस को कुछ नुकसान जरूर पहुंचा है। तो वहीं इजराइल के राष्ट्रीय सुरक्षा मंत्री इतमार बेन गेविर ने इजरायली सेना की सूझबूझ और डिफेंस की तारीफ की है। बेन गेविर ने सरकार से हमले का जवाब देने की मांग भी की है। हमले के बाद इजरायली पी एम benjamin netanyahu ने सोशल मीडिया पर पहला बयान भी जारी किया। उन्होंने लिखा कि हमने ईरानी ड्रोन्स मिसाइलों को रोक दिया, हमलों को ब्लॉक कर दिया, हम साथ मिलकर जीत हासिल करेंगे। यूनाइटेड नेशंस में मौजूद ईरान के राजदूत आमिर सईद ने तल्ख लहजे में कहा कि यू एन चार्टर का आर्टिकल इक्यावन ईरान को अपनी रक्षा करने का पूरा हक देता है। हमने ईरानी दूतावास पर हमले के जवाब में इजराइल पर अटैक किया। अब अगर इजराइल ने जवाबी हमला किया तो हम इसका और मजबूती से जवाब देंगे। इजराइल पर हमले के बाद तेहरान में भीड़ को जश्न मनाते भी देखा गया। यह भीड़ सरकार के समर्थकों की बताई जा रही है। इन लोगों ने देर रात फिलिस्तीन स्क्वायर और तेहरान यूनिवर्सिटी के सामने जमकर आतिशबाजियां भी की हैं। साथ ही डेथ टू इजराइल के नारे भी लगाए गए। ईरानी हमले को लेकर भारतीय विदेश मंत्रालय ने चिंता जाहिर की है। मंत्रालय ने कहा है कि ईरान इजराइल के बीच बढ़ता विवाद क्षेत्र की शांति और सुरक्षा के लिए बड़ा खतरा है। हम तुरंत तनाव खत्म करने और हिंसा को रोकने की अपील करते हैं। दोनों देशों को कूटनीति से विवाद सुलझाना चाहिए। सी एन एन के हवाले से खबर है कि अमेरिकी प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने इजरायली पी एम benjamin netanyahu से फोन पर बातचीत भी की है। साथ ही उन्होंने यह हिदायत भी दी है कि अब जवाबी हमला ना करें। अगर इजराइल ने ईरान पर जवाबी कार्रवाई की तो अमेरिका इसमें उनका साथ नहीं देगा। टाइम्स ऑफ इजराइल लिखता है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने चिंता जताई कि इजरायली पी एम netanyahu अमेरिका को बड़े संघर्ष में खींच रहे हैं। तो वहीं एन बी सी न्यूज से बात करते हुए अमेरिका के तीन सीनियर अधिकारियों ने आशंका जताई है कि इजराइल जल्दबाजी में कार्रवाई कर सकता है, जैसा कि उसने अक्टूबर दो हज़ार तेईस में गाजा पर एक्शन लिया था। अमेरिका के एक वरिष्ठ रक्षा अधिकारी कहते हैं कि व्हाइट हाउस इजराइल के अगले कदम को लेकर चिंतित है। वीडियो के आखिर में यह भी जान लीजिए कि ईरान ने इजराइल पर हमला आखिर क्यों किया है। दरअसल एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस को इजराइल ने सीरिया में ईरानी एम्बेसी के पास एयर स्ट्राइक की थी। इस हमले में ईरान के दो टॉप आर्मी कमांडर समेत तेरह लोग मारे गए थे। इसके बाद ईरान ने बदला लेने के लिए इजराइल पर अटैक करने की जवाबी धमकी दी। इसके जवाब में तेरह अप्रैल को देर रात ईरान ने इजराइल पर एयर स्ट्राइक कर दी। अब यह मामला कितना लंबा खिंचेगा ये तो इजराइल की तरफ से लिया गया अगला कदम तय करेगा। बहरहाल हमारे इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है, कमेंट के जरिए हमें जरूर बताएं। बाकी तमाम छोटे बड़े अपडेट्स के लिए आप टीवी नाइन Bharatvarsh के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।